हाई गाईज वेल्कम बेक तो मैं हुसुगम और मेरे चानल पर फिर से लिक बार आपका स्वागत है तो आप लोगों की रिक्वेस्ट पे मुसे बहुत सो लोग बोल रहे थे कि मैं आप लोगों के लिए वेजिटेरियन कीटो डाइट बताईए कि जो मेरे वेजिटेरियन फ्रेंड्स हैं जो चाहते हैं कि वो फिटो डाइट करें और अपना बोड़ी फैट उसे पूरी तरह संगा है देखें क्या होता है आप कुछ लोगों देखते होंगे कि उनका वेट 60 है लेकिन आपको लगता होगा वो देखने में 40-45 है तो यह जो है वो कीटो डाइट काहीं कमाल है कीटो डाइट इस्पेशली क्या करती है वो आपके अंदर जो भी फैट है उसे मैट करती है यानि कि आपकी बॉड़ी को चलाने के लिए वो बाहर से काल या एनरजी ना लेके आपके बॉड़ी के अंदर के फैट को यूज करती है तो जी हाँ कीटो डाइट में हम काब ना लेके काब नहीं लेते हैं बहुत ज़्यदा प्रोटीन लेते हैं सारी चीज़े अड़ करत इसे के वाल हाई फाई लोग या पॉड़ कर सकते हैं हर को इसे अपॉर्ट कर सकता है तिन और ब्रेकफास्ट और इंडिन स्नैक बहुत जल्दी लेके आऊंगी यह भी एक आप इसको बोल सकते हैं कि यह भी पूरा एक स्टेप बाइस्टेप मैस में चलूंगी तो आज मैं लग छे रेइसपी लेके आई हूं तो टाइंब को बेस नहीं करते हैं और चले चलते हैं तो प्रेंटS इस रेइसपी को बनाने के लिए आपको यहाँ पर ऑली ओ चाहिए और ले चाहिए और चीज भी ले सकते हैं या फिर आप बटर भी ले सकते हैं जो सॉल्ट वालन नह जैसा आपको पसंद हो क्योंकि हम इंडियन्स को जब तक लैसून और यह सब चीज़ ना पड़ा हो उतने ज्यादा अच्छा नहीं लगता है और इसके बाद आप प्यास डाल दीजे अगर आप खाते हो तो आप डाल यह वरना यह आपके जाल ना हो जाए और इसके बाद जील बादे हो आप पालग पनिर मसाला डाल के स सकते हो मैं च Rayisентов रहर हो नोर्मल घर का मसाला डाल रही हूं जिसमें के में इसमें oil कम डाला है, तो आप हلका सा पानी आपको पालक पालक के पानी को आप इसमें डाल ढाल की है, और मसालो को अच्छे से मसाले पखा लिजे आप चाहें तो सबकी प्यूरी बना के डाल सकते हैं लेकिन मैं यहां पे ऐसे ही और देखिए यहां पे जो है सारा मसाला पग्या है और जो टमाटर है वह भी अच्छे से पूरे पूड जा रहा है अब जो पालक है उस पालक को जो आपने बॉयल करके उसको ग्राइंड किया है अब कर दो आप को तो कवश बमा ला देखिए और आपने डाल को सबना है और जो पालकमयशा पालक को जो जो निकल जाए और छोड़ा ज़या प्कों सभी। ör corsa ऑप चाह और क्लों जोिए जिस थी तो को पक्क्श पालकम्पन करें तो जूर्ड जीमीशा निकल जाए मैं पानी बेद लिवाइ्टालि में करल रशा पानी बड़ेीन केया कू इंट्रीम में maior वालद मेरे में थीक urban watch बहुत टेस्टी बनती है आप चाहें तो तावे पे इसे हलका सा सेग भी सकते हैं चाहें जासे सारी जाए बीकस से खड़ा ही रख सकते हैं तो इस तरह से यह जो आपका पालक पनीर है बहुत ही हल्दियर वे में रेड़ी है फुल प्रोटीन है आइरन है काप बहुत ही थोड़ा सा है इसमें जो भी पता भी नहीं चलेगा आपके बोड़ी में तो इस तरह से आप इसे फ्राई करिए और हलका सा गरम मसाला उपर से आट कर लीजे धनियापता आट कर लीजे जो भी चीज आपको आट कर आट कर सकते हैं तो यह जो आपका पालक पनीर है वो पुरी तरह से रेड़ी है देखने में जितना सुन्दर लग रहा है खाने में उससे भी ज्यादा यह टेस्टी है मेरा पालक पनीर है वो बनके रेडी है और आप इसे वावल में निकाल लिए खाये एंजॉय करिए और ये मेरा एक टाइम को बना हुआ है आप चाहे तो दो टाइम को भी बना सकते हैं आप प्यूरी बना के हमेशा फ्रिज में रखिए जब आपको भूग लगे आप इसे खा बनाना कितना एजी है आप चाहे इसे लंच मिलीजे चाहे आप इसे डिनर मिलीजे आप चाहे इसे जो है मौर्निंग रेड़तास मिलीजे इसकी करी आप इसे बना के लगस आपे पींट रखिए पनीर लग रखिए जब भी खाने कमन продукal और खालिजे तो अ गर ये वीडियो पसंद आया हो तो भरवर के लाइक कर दीजे और वीडियो पसंद आया हो चानल पसंद आया हो तो सब्सक्राइब कर दीजे तो मुझे बहुत ही ज़दी एक नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइ